दोस्तों, आज मैं आपके लिए फिर एक नई रेसिपी लेके आया हूँ, जिसे आप कभी भी चाय के साथ खा सकते हैं और ये बिल्कुल आसानी से बनकर तैयार हो जाता है। तो बने रहो मेरे साथ वीडियो में एक नई और ख़ास रेसिपी को देखने के लिए और बनाने के लिए। तो दोस्तों, इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक बड़ा बर्तन ले लिया और उसमें हमने दो कटोरी यहाँ पर मैदा का यूज़ किया है। अब इसमें थोड़ा सा मतलब एक आधी चम्मच चीनी डाल देंगे और आधी चम्मच डाल देंगे इसमें नमक। दोस्तों, ये आपको डालना ज़रूरी है क्योंकि जब हम ऐसे नाश्ते बनाते हैं और इसमें चीनी का इस्तेमाल करते हैं तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और खाने में भी अच्छा लगता है। अब थोड़ा सा गुनगुना पानी लेंगे और इसमें एक चम्मच भर कर डालेंगे इस्ट। दोस्तों, इस्ट को आप गर्म पानी में यूज़ किए, थोड़ा गुनगुना पानी होना चाहिए और अब इसे दो से तीन मिनट अच्छे तरह से मिलाकर 10 मिनट तक अलग रख दीजिए साइड में और इसमें आधा चम्मच चीनी भी आप डाल दीजिए ताकि इस्ट हमारा काम कर सके। अब 10 मिनट के बाद में इस्ट को लेंगे और मैदा में डालकर इसको अच्छी तरह से ये मैदा को एक डो बना लेंगे। दोस्तों, आपको डो बनाते समय ध्यान रखना है कि जो हमने इस्ट का पानी बनाया था वो पूरा पानी आपको इसमें यूज ले लेना है। अगर आपको समझो कि यूज पूरा पानी यूज नहीं आया है तो आप थोड़ा सा मैदा और ले सकते हैं। तो हमने इस हिसाब से पानी उसमें डाला है कि हमारा जो मैदा है ना उसमें पूरा पानी काम आ सके। अब जो हमने मैदा का डो बनाया तो उसे ढककर अच्छी तरह से रख दीजिए। आपको कम से कम आधा सा आधा घंटा एक घंटा ढक के रखना है। इसके बाद में हमारी जो मैदा है फूल कर तैयार हो जाएगी और इसमें बहुत ही जालियाँ बन, बन जाएगी और जालीदार बनकर ये रेडी हो जाएगी। तो अब इसके बाद में हम इसे अलग बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। दोस्तों देखिए आपके सामने बिल्कुल अच्छी तरह से जालियाँ बनकर तैयार हो चुकी है। ये इस्ट का कमाल होता है। अब किसी भी बर्तन पे जहाँ पे हम इसको बेल रहे हैं वहाँ पर थोड़ा सा तेल लगा लीजिए ताकि ये आपके हाथों में चिपकेगा नहीं। तो अब हमने इसको एक अच्छी तरह से और थोड़ा सा रब कर लेंगे और इसके बाद में एक डो की तरह बनाकर इसको चाकू की सहायता से काट लेंगे। दोस्तों ये इस्ट डालते समय आपको ध्यान रखना है कि गुनगुना पानी आपको यूज लेना है और उसमें चीनी भी डाल देना है ताकि हमारा इस्ट अच्छी तरह से काम कर सके। अब इसके बाद में आपको कुछ इस प्रकार से इसे काट लेना है और छोटी-छोटी लोइयाँ बना लेनी है। जब हम छोटी-छोटी लोइयाँ बनाएंगे तो आपको ज़्यादा मोटी लोई नहीं बनानी है क्योंकि ये जब हम इसे फ्राई करेंगे ना तो ये फैल के और डबल हो जाएगी। तो इसे छोटी-छोटी जितनी हो सके उतनी छोटी लोइयाँ बनाइए। इसके बाद में ये डबल साइज़ की हो जाती है तो आप उस हिसाब से लोइयाँ बना ले लीजिएगा। अब इसको अच्छी तरह से गोल कोई सी भी शेप दे सकते हो आप, चौकोर शेप दे सकते हो या गोल शेप आप इसे दे सकते हो। हमने यहाँ पर गोल शेप दी है तो हमारी सारी लोइयाँ बनाकर हम रेडी कर लेंगे ताकि हमारा बाद में समय बच सके। तो बिल्कुल हमने लोई बनाकर तैयार कर लिए और आपके सामने इस प्रकार से पूरी लोई जो आटा है ना हमारा मैदा का, पूरी पूरा आटा का लोई इस प्रकार से बनाकर तैयार कर लेंगे। अब हमारा जो आटा है उसके लोहिया बनकर तैयार हो चुके चलते हैं गैस की तरफ़। तो अब जब आप गैस पर कढ़ाई रखेंगे तो तेल को ज़्यादा गर्म नहीं करना है, थोड़ा सा हल्का मीडियम साइज़ गर्म कर लेना और हाँ एक एक लोई को इसमें रखते जाना है। दो से तीन मिनट एक साइड में पक्के, पकने के बाद में हम इसको उलट पुलट कर सेक लेंगे। दोस्तों, यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि जो गैस की फ्लेम है बिल्कुल लो मीडियम रखिएगा, बिल्कुल हाई फ्लेम पे इसको नहीं सेकना है। अगर आप हाई फ्लेम पे सेकोगे तो नीचे से सेक जाएगा और ऊपर से ये कच्चा भी रह सकता है, अंदर से कच्चा रह सकता है। तो इस प्रकार से आप इसे सेक लीजिएगा। अब हम आपके सामने ये देखो, लो लो आँच पर हम सेकेंगे तो कुछ इस प्रकार से आपको सेक कर तैयार होगा। और जब हम हाई फ्लेम पे सेकते तो उसको भी सेक कर दिखाता हूँ कि हाई फ्लेम पर इसका कलर कितना अधिक गोल्डन हो जाएगा। और ये एक साइड से सिकने के बाद में दूसरी साइड जब आप सेकोगे तो कुछ इस प्रकार से आप हाई फ्लेम पर सेकोगे तो कुछ इस प्रकार से आपको सिकाई होएगी। तो आप लो मीडियम आंच पर ही सेकेगा, इससे ये होता है कि ये पूरा अंदर तक सेक जाता है और खाने में बहुत ही मज़ा आता है। तो आप इस रेसिपी को घर पर ट्राई कर सकते हैं। मार्केट से महंगे ब्रेड लाने की आपका झंझट ख़त्म हो जाएगा, तो आप इसे बिल्कुल घर पर ही ट्राई कर सकते हैं। इसके बाद में हमारा जो नाश्ता बनकर तैयार हुआ है कुछ इस प्रकार से बनकर तैयार हुआ है, जो आपको चाय के साथ खाने में बहुत ही मज़ा आएगा और बहुत ही अच्छा ये बनकर तैयार होता है और बहुत ही अच्छा भी लगेगा। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी? अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर से ज़रूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कर ले ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुँच सके।